मौत पर दुख जताया है। हिजबुल्लाह चीफ की मौत पर महबूबा मुफ्ती की तरफ से पोस्ट किया गया है। महबूबा मुफ्ती ने आज अपने चुनाव अभियान को रद्द किया है। महबूबा मुफ्ती आज चुनाव प्रचार नहीं करेंगी। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि गाजा और लेबनान में इजरायली डिफेंस फोर्स के हमले में मारे गए लोग और विशेष तौर पर हसन नसरल्लाह को शहीद बताते हुए उन्होंने लोगों के साथ लेबनान और गाजा के संवेदना प्रकट करते हुए दुख की इस घड़ी में हम उनके साथ हैं ये कहते हुए हसन नसरल्लाह को शहीद बताकर आज अपनी तमाम चुनावी जनसभाओं को रद्द किया है। अजय जांडियाल हमारे सहयोगी इस बड़ी खबर पर हमारे साथ लगातार ग्राउंड जीरो से बने हुए हैं। अजय जांडियाल, पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती का ये फैसला, जम्मू कश्मीर में सियासी सरगर्मियां पहले से ही काफी बढ़ी हुई है, ऐसे में ये मौका निश्चित तौर पर विपक्ष और विशेष तौर पर जो बीजेपी है उसको हमला बोलने के लिए एक उपयुक्त मौका दे देगा पीडीपी पर।
देखिए, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और खासतौर पे अगर आप देखें तो जिस तरीके की बयानबाजी या जिस तरीके की ये ट्वीट जो है महबूबा मुफ्ती ने किया है, ये अपने आप में दर्शाता है कि यहाँ के जो राजनेता हैं वो अभी भी यहाँ के लोगों को या फिर अपने आप को जो है किस कदर जो है वो रखना चाहते हैं। आप देखिए महबूबा मुफ्ती का ये कमेंट करना और प्रचार को जो है वो ना करना, स्थगित करना, ये बताता है कि कैसे जो है यहाँ किस मानसिकता को लेकर जो है यहाँ पर ये जो किया जा रहा है। क्योंकि आप देखें तो यूनाइटेड नेशन की तरफ से भी हिजबुल्लाह के मारे जाने के बाद इस चीज को कहा गया यूनाइटेड अमेरिका की तरफ से भी कि ये जो मारा गया है ये कई लोगों की जान का जो है वो जान जाने का कारण है। कहीं ना कहीं इस आतंकी के मारे जाने के बाद उन्होंने भी खुशी जाहिर की है। तो जो आतंकी है अगर उसके मारे जाने के बाद इस तरह से कोई संवेदना देता है, इस तरह से कोई कहता है कि उसके उसको शहीद कहा जाएगा, वो अपने आप में बड़ा अनफॉर्चुनेट है। और ये पहला वाकया नहीं है, इससे पहले भी कई बार इस तरह।
यही मेरा अगला सवाल था अजय जांडियाल, ये पहला वाक्य नहीं है जब पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती इस तरीके से खुलकर आतंकी मिलिशिया ग्रुप्स के साथ खड़ी हुई नजर आ रही हैं। इससे पहले हमने देखा था बुरहान वानी के समय क्या कुछ महबूबा मुफ्ती का स्टेटमेंट सामने आया था। हुर्रियत से बात करने की वकालत घाटी में कौन करता आया है, इसकी भी जो चीजें हैं वो जग जाहिर है। आखिर क्या वजह है, क्या ये कोई सोची समझी साजिश है? क्या जो पीडीपी का कोर वोट बैंक है वो इन्हीं बातों से खुश होता है? क्योंकि चुनाव भी है और चुनाव से पहले इस तरीके का फैसला लेना, क्या ये एक रणनीति का हिस्सा है या फिर महबूबा मुफ्ती अपने कन्वेंशनल पॉलिटिक्स की तरफ लगातार जिस तरीके से बढ़ती हुई आई हैं वैसे ही उसी ढर्रे पर चल रही हैं?
देखिए, एक चीज को आप याद करें तो एक दौर था जब महबूबा मुफ्ती जो है वो सियासत में आई थी, तब भी उनकी बयानबाजियां इस तरह की रहती थी, चाहे वो अलगाववादियों को लेकर थी, आतंकियों को लेकर थी। और उसके बाद उन्होंने जब जब सियासत में एंट्री की उसके बाद इसी कारण से उन्हें लगा कि उनकी लोकप्रियता लोगों में और उसके साथ साथ जो है जम्मू कश्मीर में उनको जीत हासिल करने में जो है वो मदद कर गई थी। हालांकि लोगों ने वोट उस वक्त कितने प्रतिशत डला वो देखना होगा, मगर आप देखें तो आज जम्मू कश्मीर के जब हालात बदले हैं, जम्मू कश्मीर में आतंकी गतिविधियां नहीं हैं, अलगाववादी घटनाएं कम हुई हैं, पत्थरबाजी नहीं हो रही, ऐसे में अगर आप किसी आतंकी को शहीद बताकर, वो भी किसी दूसरे देश का, जो दूसरे देश में मारा जाता है, दूसरे देश में रहता है, और वो जिस जो कि कई लोगों की हत्या का कारण है, उसे आप अगर शहीद कहेंगे तो उससे क्या आप मैसेज दुनिया को देना चाहती हैं? आ, मुझे लगता है कि एक सिर्फ एक आ, जो है वो टैक्टिक होगी उनकी यहाँ पर आ, वोट हासिल करने के लिए लोगों की, मगर उनको ये समझना होगा कि क्या अभी भी कश्मीर के लोग या पीडीपी को इस चीज को लेकर वोट देंगे कि वो इस तरह से किसी आतंकी के खिलाफ जो है वो आतंकी के पक्ष में सिंपैथी अपनी देंगी, वो कहीं ना कहीं देखना होगा। क्योंकि आज बदली तस्वीर में अगर आप देखें तो लोग जिस कदर वोटिंग कर रहे हैं वो अपने आप में बताता है कि आ, किस तरीके से लगातार जम्मू कश्मीर के लोग अब अवेयर हुए हैं। उन्हें पता चला है कि उन्हें नुमाइंदा जो चाहिए वो उनके काम करने वाला चाहिए, ना कि किसी और वजह से वहां पर फेमस हो, किसी और वजह के लिए आ, करे, क्योंकि जो काम नहीं करेगा उसको उखाड़ फेंकेंगे लोग, ये बड़ा साफ है। और महबूबा मुफ्ती का ये जो सोशल मीडिया पे कमेंट करना, मेरे ख्याल में ये हो सकता है उन्हें पता है कि अगले आठ घंटे में जो कैंपेन उन्हें करनी है उस कैंपेन में वो कितने लोगों से मिल सकेंगी, कितनी जनसभाएं कर सकेंगी, उससे बेटर उन्हें शायद ये लगा होगा कि इसमें ऐसे करके मैं चर्चा में शायद ज्यादा आ सकती हूँ। मगर वोटर अब बड़ा समझदार है और इन डर्टी टैक्टिक्स से मुझे लगता नहीं कि उनको कोई फायदा ज्यादा मिल पाएगा।
एक और अहम सवाल है, वो ये है कि एक तरफ इस पूरे विधानसभा चुनाव में हम महबूबा मुफ्ती से ज्यादा सक्रियता इल्तिजा मुफ्ती की देख रहे हैं, नए विचार, मॉडर्न अप्रोच, सबकी बात होती हुई वहां नजर आती है, खुलकर बोलती भी है इल्तिजा मुफ्ती, लेकिन इस तरीके का फैसला अगर उनकी पार्टी प्रमुख और उनकी माताश्री लेती हैं, अब इल्तिजा मुफ्ती इसको डिफेंड करेंगी या फिर क्या कहती नजर आएंगी? ये एक बड़ा सवाल है। अजय जांडियाल, आपने तो मुलाकात भी की है उनसे, उनका अप्रोच भी इन मुद्दों को लेकर वैसा ही है जैसा महबूबा मुफ्ती का है?
देखिए, अभी तक अगर आप देखें तो इल्तिजा मुफ्ती की तरफ से इस तरह की स्टेटमेंट जो है वो शायद नहीं देखी गई हैं। जब मैं उनसे मुलाकात मैंने भी की, जब मैंने उन्हें पूछा उनके आ, जो मदर हैं उनकी कमेंट के लिए महबूबा मुफ्ती के आ, जो बयानबाजियां हुई थी इंजीनियर रशीद को लेकर, तमाम चीजों को लेकर, तो उन्होंने अपने आप को बिल्कुल अलग कर दिया और कहा कि आ, मैं सिर्फ अपने आ, तरीके से सियासत करती हूँ, अपनी जिंदगी खुद जीती हूँ और अपने फैसले खुद लेती हूँ।
हम्म
आ, मेरी माँ क्या करती हैं, क्या फैसले लेती हैं, क्या करती है, मैं उनके लिए जिम्मेदार नहीं हूँ। तो मुझे लगता है कि स्टेटमेंट से महबूबा मुफ्ती की बेटी भी जो कोई ज्यादा इत्तेफाक नहीं रखेंगी और इसको इंडोर्स शायद ही करें। हालांकि ये उनकी अपनी पर्सनल वो है, मगर मुझे लगता नहीं वैसा कुछ है, क्योंकि जिस तरीके से वो सियासत कर रही हैं और शायद अगर जम्मू कश्मीर में जो सियासतदान हैं उनको एक चीज समझ आ गई है कि कश्मीर के लोग पाकिस्तान के नाम पर या इस्लाम के नाम पर वोट नहीं देंगे।
हम्म।